नमस्कारम सद्गुरू जब हम चुम्बकी भूमद्य रेखा कहते हैं, तो हम उत्तरी ध्रूव और दक्षणी ध्रूव के एक तरह से शून प्रभाव की बात करते होते हैं। चुम्बकी भूमद्य रेखा यानी की न तो उत्तर के और नहीं दक्षण के खेचाव का आप पर अधिक असर है, आप एक ऐसे स्थान पर हैं जहां असर लगभग शुन्य हैं। तो जब आप चुम्बकी भूमद्य रेखा पर हों तो यह आपकी उर्जाओं को ऊपर की ओर उठने देती हैं। यह ज़्यादा आसान हो जाता है क्योंकि कुछ भी टेड़ा नहीं हैं। अगर आप उत्तरीक शेत्र में हैं, तो उत्तरीक खिंचाव एक खास तरह से मौजूद होगा। तो आपका सिस्टम हमेशा उसके साथ तालमेल में होने की कोशिश करता है। यह कुछ हैसे है, अगर आप अपनी कार चला रहे हों, तो पहिये में अलाइन्मेंट में थोड़ या बाई तरफ खिचती हैं, लेकिन शायद वो बहुत हलका हो कि आप परिशान ना हो, पहली बात ज्यादेतर लोगों को तो इसका पता भी नहीं चलता, अगर आप स्टेरिंग से हाथ हटा लें और गाड़ी चलाएं, तो वो सीधी नहीं जाएगी, थोड़ी दूर वो यह संभव नहीं है, लेकिन चारो पहियों को परफेक्ली अलाइन करना लगभगा संभव है, ऐसी कोई चीज नहीं होती, एक आम साधारन कार में यह संभव नहीं है, रेसिंग कार में वो इसे करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो इतनी ज्यादा स्पीड पर पहुँच रहे हैं, कि अगर अलाइनमेंट ठीक नहीं है, तो यह जरा सी अलाइनमेंट समस्या, रेस ड्राइवर को कुछी सेकंड में कॉर्णर में स्लो कर सकती है, तो वो इसे परफेक्ल बनाने के लिए काम कर रहे हैं, बिल्कुल सटीक अलाइनमेंट, मुझे नहीं पता है कि क्या उने भी वो बिल्कुल सटीक अलाइनमेंट हासिल हो पाता है या नहीं, लेकिन लगभख सटीक अलाइनमेंट से वो काम चलाते हैं, तो जब आप चुमबकी भूमद्य रेखा पर होते हैं, तब आप चुमबकी दृष्टी से लगभख सटीक अलाइनमेंट में होते हैं, इ का मतलब कि जीवन अपने सर्विस रेष्ट पर नृत्य कर रहा है तो वहाँ पर नडराज को ये दर्शाने के लिए स्थापित किया गया कि यहाँ जीवन अपने शिखर पर है अगर आप वहाँ हूँ और सही चीजे करें तो आपका जीवन अपने नृत्य के चरम प्रदर्शन पर होता है जब हम डान्स कहते हैं तो हम हमेशा सोचते हैं कि मैं नहीं जानता कि आप क्या सोच रहे हैं मैं नहीं जानता कि आप रॉक अन रोल किस्म के हैं या हिप हॉप किस्म के हैं या भरत नाटियम किस्म के हैं हम नहीं जानते कि आप किस किस्म के हैं क्योंकि जब हम Dance कहते हैं तो उसका मतलब अलग-लग लोगों के लिए अलग-अलग होता है तो मुख्य रूप से नृत्य का मतलब उल्लास है अदान के साथ ये और वो करना ये इन रित्य नहीं है, ये बस दिखावा है रित्य का मतलब उल्लास है जीवन अपने सर्वश्रेश्ट पर है तो आज बहुत एक वैज्ञानेक सब एटॉमिक कड़ों के खेल को कड़ों के नृत्य के रूप में बताने की कोशिश कर रहे हैं और आपको पता है सर्ण के सामने नटराज की मूर्थी को स्थापित किया गया है तो आपको पता है वहां पर वो परमानूओं को आपस में टकराने की कोशिश कर रहे हैं मानो धर्ती पर टकराव काफी नहीं है यह सब अटोमिक कणों के रिध्य को दर्शाता है जिससे पूरा स्थित्व वैसे घटित होता है जैसे वो है तो क्योंकि वहां चुम्बकी बलशून है तो दोनों तरफ से कोई खिचाव या धक्का नहीं है और उस अक्षांश पर काम कर रहे हैं सबसे हूची अपकेंदरी बल के कारण करीब करीब उपर की दिशा में जीवन अपने शिखर पर होता है और अगर आप अपने जीवन के साथ सही चीज़े कर रहे हैं तो आपका जीवन बहुत उल्लास्मय होता है इसी से संस्कृती शब्दाया है जिसका मतलब है कि संभाव में होना संबुध्धी चुम्बकी भूमद्य रेखा संभाव और उल्लास्मय होने की सूचक है तो उल्लास के सर्वोच्च स्तर पर और सर्वशेष्ट संभव संभाव में अगर अलाइन्मेंट बढ़िया है गती बढ़िया है तो वही विजेता होता है तो इसे लिए चिदंब्रम के मंदिर में शिव का एक आयाम शून्य का है या रिक्तता का है लोग इसके बारे में आकाश के रूप में बताते हैं क्योंकि ये तत्वों में से एक है वो आयाम भी वहाँ पर है क्योंकि जीवन के निश्चलता के भौतिक अनुभव में जो सबसे करीबी चीज़ लोग जानते हैं वो आकाश है दूसरे सारे तत्व गतिशीलता के एक खास अवस्था में है आकाश निश्चल लगता है ये पूरी तरह निश्चल नहीं है लेकिन ये निश्चल मालूम पड़ता है तत्वों में से सबसे ज्यादा निश्चल और मौन तत्व है तो वहाँ आकाश की पूजा होती है और एक प्रक्रिया है जो खालीपन है या माफ कीजेगा शून्य है शून्य का मतलब है भौतिक प्रकृती से परे और वहां रित्य है तीनों एक ही मंदिर में मौजूद हैं ये दर्शाने के लिए कि ये स्थान इसी के लिए तयार किया और उन्होंने इसे संभव बनाने के लिए सही किस्म का भागुलिक स्थान चुना है